तो ये है स्पेशल गर्मियों के लिए इम्यूनिटी बूस्टर ladoo. इसमें जो भी हमने चीज़ें ऐड की हैं वो आपकी शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रहेंगी और कोई भी ऐसी गर्म चीज़ इसमें ऐड नहीं की है जो आपके लिए हेल्दी ना हो। तो बढ़ते हैं हमारी वीडियो की तरफ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं मखाना के ladoo. तो यहाँ पर मैंने लिए हैं मखाना, अभी मैंने रैंडमली निकाल लिए हैं और इसमें से जो ख़राब मखाना आपको लग रहा है ना वो आप साइड में रख सकते हैं। और उसके बाद अभी मैं आपको बताती हूँ, इस मखाना ladoo को आप एक अलग तरीके से जब बनाएंगे ना तो बच्चे भी इसको खुश होकर खाएंगे। नॉर्मल तरीका तो आपको पता ही है, हम इसमें ना कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट ऐड करने वाले हैं जो कि बच्चों के फेवरेट होंगे। बच्चे हो या बड़े, ये ladoo ज़रूर शौक़ से खाएंगे। तो यहाँ पर हम मखाना ले लिए हैं। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, एक बाउल में ना इसको पोर कर लेते हैं। नॉर्मली घर में जो भी आपके बाउल है उस हिसाब से आप इसमें पोर करके रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल इसका ऐड कर लिया है और यहाँ पर जो मखाना है वह मैं दो बड़े बाउल इसमें ऐड करूँगी। सब्जी वाले बाउल से थोड़ा सा बड़ा बाउल है ये, तो आप अपने हिसाब से इसमें कम या ज़्यादा ये एडजस्टमेंट कर सकते हैं। दो बड़े बाउल हमने ले लिए हैं, इसको रखते हैं साइड में। तो सेकंड चीज़ जो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वो है गोंद। गोंद हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होती है कमर दर्द के लिए और वैसे भी हमारे जो है गर्मियों के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद रहती है। अब हम क्या करेंगे, कढ़ाई में डालेंगे देसी घी। तो थोड़ा सा देसी घी हम इसमें पोर कर देते हैं, हल्का सा गर्म करेंगे। सबसे पहले तो हमें गोंद को ही भूनना है ताकि वो अच्छे से जो है फूल जाए। तो यहाँ पर हमने दो बड़े चम्मच गोंद के लिए हैं, बहुत ज़्यादा भी नहीं है, बहुत कम भी नहीं है। और एक बार में ना बहुत ज़्यादा गोंद भी ना डालें कढ़ाई में। कई बार क्या होता है ना, गोंद के कुछ पीसेस होते हैं जो फूलते नहीं हैं, बाद में ना क्रश करने के टाइम में भी दिक्कत आती है और जब ladoo बन जाते हैं ना तब भी आपको ना खाने में दिक्कत आएगी, आपके दांत के नीचे आ सकते हैं। तो अच्छे से सारे गोंद को हम भून लेंगे और उसके बाद इसमें हम जो है निकाल लेते हैं। और बहुत ही बढ़िया से जब ये फूल जाते हैं तो आपको फूले फूले और सारे ना वाइट कलर के नज़र आएंगे और थोड़ी ज़्यादा देर के लिए रखेंगे तो आपको ब्राउन कलर के नज़र आएंगे क्योंकि वो ज़्यादा भून जाते हैं। और अब हम क्या करेंगे, इसी में हम ऐड कर देंगे मखाना और मखाने को भी हम ना एक मिनट के लिए ज़रूर फ्राई करेंगे। इसको भी हमें क्रिस्पी बनाना है, तो क्रिस्पी बनाने के लिए आपको हल्के से इसको फ्राई करना है। कभी भी कच्चे मखाना को अगर आप क्रश करेंगे मिक्सी जार में, एक तो पहले वो अच्छे से क्रश नहीं होगा और चिपका हुआ आपको लगेगा और ladoo उसके अच्छे नहीं बनेंगे। तो आपको इसको थोड़ी देर के लिए फ्राई करना बहुत ज़रूरी है। वैसे तो आप इसकी बहुत सारी स्नैक्स की recipe भी बना सकते हैं, बट ये जो है कैल्शियम से भरपूर होता है, तो आप इसको ना ladoo के फॉर्म में ज़रूर बनाइए। तो यहाँ पर मैं एक पीस तोड़ कर दिखाती हूँ। अच्छे से ये जो है भून चुका है, इसका कलर भी हल्का ब्राउन हो चुका है। और यहाँ पर देखिए गोंद भी अच्छे से भून गया है और मखाना भी। इसको हम ना ठंडा होने के लिए रख देते हैं मिक्सी जार में, इसको डालकर बाद में हम जो है क्रश कर लेंगे। अभी मैंने इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे देसी घी। बच्चों की जो स्पेशल सा एक इंग्रेडिएंट हम इसमें ऐड करने वाले हैं, वो है जो है बेसन। तो यहाँ पर घर का ही बेसन है, नॉर्मली छाना हुआ बेसन मैंने लिया है। एक कप जिसमें हमने मखाना डाला था ना, उसी एक कप में मैंने बेसन डाल दिया है। तो बच्चों को बेसन के ladoo पसंद होते हैं और बेसन के फ्लेवर के आगे ना मखाना का फ्लेवर छुप जाता है अगर बच्चे मखाना के नहीं खाएँगे और बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनेंगे। अभी हम क्या करेंगे, बेसन को अच्छे से भून लेते हैं और इसको ना बिल्कुल लो फ्लेम पर भूनिएगा क्योंकि क्वांटिटी बहुत ज़्यादा नहीं है। तो एक चम्मच मैंने इसमें और ऐड कर दिया है ताकि इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आए। तो सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेसन को तब तक भूनेंगे जब तक कि वो थोड़ा सा एक तो कलर उसका डार्क हो जाए और सेकंड वो अपना जो घी है ना वो बिल्कुल छोड़ने लग जाएगा। आपको एक नॉर्मल कहेंगे कि बिल्कुल एक फ्लैट सी चीज़ नज़र आएगी। अभी जो है ये भुन रहा है, वैसे नहीं हुआ है जैसा हम चाहते हैं। तो एक मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर ही इसको भूनते रहना है। एक मिनट हो चुका है और घी बिल्कुल जो है निकल गया है। अभी ना हल्का सा मैंने ठंडा किया है इसको क्योंकि बाकी चीज़ें मुझे क्रश करनी है। और ये देखिए बिल्कुल लाइट ऑफ है इस टाइम और आप देख सकते हैं बेसन बिल्कुल गिर रहा है। तो ऐसा ही हमें बेसन चाहिए। और अब हम बढ़ते हैं क्रशिंग की तरफ। तो यहाँ पर मैंने जार में डाल ली हैं मखाने और इसमें ऐड कर दिया है हमने गोंद भुना हुआ। और इसमें अब हम ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट्स का पाउडर जो कि बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, पर अगर आप इसको कम क्वांटिटी में डालेंगे तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। इसमें आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं पाउडर बना के। तो यहाँ पर जो है बेसन ऑलरेडी भुना हुआ है तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। हम क्या करेंगे, गैस को बंद ही रहने देंगे और इसमें सारी चीज़ें जो हमने क्रश की हैं वो ऐड कर देंगे। अभी गैस को मैंने बंद ही रखा है। जब सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाएँगी ना, उसके बाद मैं गैस को ऑन करूँगी और इसका जो कलर है ना उसको हम थोड़ा सा चेंज करेंगे, हल्का सा डार्क करेंगे क्योंकि अभी आप देख सकते हैं जो है मिक्स अच्छे से हो गया है। मैंने गैस को ऑन कर लिया है बिल्कुल लो फ्लेम पर और उसके बाद इसमें ना मैं एक चम्मच और देसी घी ऐड करूँगी। तो देसी घी पे हम मैंने एक एक चम्मच करके इसमें जो है चार से पाँच चम्मच जो है देसी घी ऐड किया है। कोई मैंने इसमें जो है बड़ी सी करछी का यूज़ नहीं किया है, ना ही मैंने बाउल का यूज़ किया है। जैसे कि घर में हम थोड़ा थोड़ा करके चीज़ें ऐड करती हैं, कोई क्वांटिटी कम या ज़्यादा ना रह जाए, तो उस हिसाब से मैंने इसमें ऐड किया है। घी जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा और हमारे इस मिक्सचर में, तब आप गैस को बंद कर सकते हैं। अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स कर लें। आप इसमें मलाई का यूज़ भी कर सकते हैं, देसी घी ज़्यादा नहीं करना चाहते तो सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब मैं क्या करूँगी, इसको निकाल लूँगी एक जार में और इसको हम ठंडा करने के लिए रखेंगे। बहुत ज़्यादा भी ठंडा नहीं करना है क्योंकि उससे जो है ladoo को शेप नहीं मिलती है। हल्का सा जब ये ठंडा हो जाए और आप जो है ladoo बनाने लग जाएं तब आप ना इसमें हम जो है डालेंगे शक्कर। तो यहाँ पर मैंने लिया है शक्कर, आप इसमें चीनी का पाउडर भी ले सकते हैं। इसको जागरी पाउडर कहते हैं और ये आप घर पर भी बना सकते हैं गुड़ ले जाकर। वैसे भी जो चीनी होती है वो फ़िल्टर्ड होती है, हमें कुछ भी नहीं मिलता उसमें से। शक्कर जो होती है बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। जैसे गुड़ होता है बिल्कुल जो है क्रश करके वो पाउडर बन जाता है, हमें वही चीज़ मिलती है जो गुड़ से मिलती है। तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी ऑप्शन है। आप इसमें जागरी पाउडर ऐड कर सकते हैं और इसमें मैं चम्मचों के हिसाब से करूँगी। दो से तीन चम्मच ऐड किए हैं और थोड़ा सा इसमें मुझे गर्म लग रहा है तो मैं इसको आधे मिनट के लिए सिर्फ छोड़ूंगी और उसके बाद ना इसके ladoo बनाने शुरू कर दूँगी। तो यहाँ पर मैं एक दो चम्मच और इसमें ऐड कर रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सा मीठा कम लगा, क्योंकि जो शक्कर होता है वो चीनी के मुकाबले कम मिठास देता है, तो आप इसकी एक दो चम्मच ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। और अगर आप बिल्कुल भी इसमें चीनी नहीं डालना चाहते, डाइट वाले बनाना चाहते हैं, तो आप इसमें हल्की सी मलाई ऐड कर सकते हैं ताकि इसको आप ladoo का फॉर्म दे सकें, या देसी घी ही ऐड कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा बढ़िया रहेगा। और ये देखिए हल्के से गर्म होने की वजह से ना ladoo की शेप बहुत अच्छे से मिल जाती है, जल्दी मिल जाती है। तो यहाँ पर हमारा जो है इम्यूनिटी बूस्टर ladoo बनकर तैयार है। बच्चे क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो है रो मटेरियल में नहीं लेते, तो उनको अलग-अलग चीज़ें देनी चाहिए और अपने लिए भी थोड़ा सा कुछ ऐसे बनाना चाहिए जो आपको बहुत ही ज़्यादा जो है खुश रखे। तो अगर आप भी ladoo के शौकीन हैं तो ऐसे ladoo घर पर बनाकर रख सकते हैं और ज़्यादा अमाउंट में बनाकर मत रखिएगा क्योंकि गर्मियों का सीज़न है, कम अमाउंट में बनाइए जो एक दो दिन में ख़त्म हो जाए, फिर आप इसको बनाकर रख सकते हैं। अगर आप फ्रिज में रखना चाहते हैं तो आप इसकी क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। तो ये रहे बहुत ही टेस्टी से ladoo. अगर आपको ये recipe पसंद आई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप इस ladoo की recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you for watching.